आज दन तेरस है गणीजी का मुर्ती खरीनना चाहिए पस्मी माता जी का खरीनना चाहिए पुवेर भगवान का खरीनना चाहिए इनको घर में लेके आईए सुच जल से जंगा जल से इसनान करवाईए पंचामर से इसनान करवाईए इसके बाद में इनका पुजापाट साकी जलाईए घीका, इसके बाद में अपना इनका लड्डू का भोग लगाईए, इसके बाद में इनका मतलब ऐसा चीज है, इगर के बार में भी साकी लगाईए, और आज सोना खरीनने से, चांदी खरीनने से, जाडू खरीनने से, हल्दी खरीनने से, मूं का गोटा मूं ख लेकर के श्याम को साथ पंदा बजे तक मूरत है इस समय में जो भी सामान खरीदते हैं पूरा साल लखो गुना हो जाता है और मत्त परिवार में सुक्ष्यांती आता है कुछ धंधाने के वर्दी होता है और एकदम जो भी मन की इच्छा है व्यकून हो जाता है और जितना पूजा पाट करेंगे उतना ही एकदम पूरा साल के लिए अच्छा रहेगा परिवार में सुक्ष्यांती आएगा सब एक दम अच्छा हो जाएगा जीकिये ची इसमें इसा चीज आ रहा है कई राशिया बहुत अच्छा चल रहा है जैसे बारा राशिया उती है उसमें जैसे परिवार में कुछ यालि आता है इसको हिंदू लोग हो मुस्लिम लोग हो पंजाबी लोग हो, मारवाडी लोग हो, बिहारी लोग है, सब लोगों का तिमार है, और एकदम भाई चारा का तिमार है, सब लोग मनाईए और एकदम सब लोगों का उननती हो. जुबिन गार को बुखुत भालोगा भालोगा गान आमी खोराय खुनिया हूं अर आपने को जोले भालोगा गान ठाके Love अपने गाय भाल पे ते अधियो और इशना जुग गान को फालोपां तो जोले खुब कबना ठाकील यह खंपोनों अनुस्थांगिलए वहाद